नमस्कार बच्चों, कक्षा दस की विज्ञान की पुस्तक में हमारा पार्ट आठ, जीव जनन कैसे करते हैं, हाउ टू रिप्रोड्यूस ऑर्गेनिज्म, ये चल रहा था। तो इसमें अभी एक दो क्वेश्चन रहे हुए हैं, इनको मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले जो कुछ फुल फॉर्म आती हैं एक नंबर में इस चैप्टर से रिलेटेड, तो उनको मैं आज बता देता हूँ इसमें, आप इनको नोट कर लीजिएगा। ठीक है, सबसे पहले आई यू सी डी, तो इसकी फुल फॉर्म लिखने को आती है, तो इसकी फुल फॉर्म है इंट्रा यूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेज, यानी कि अंतः गर्भाशयी गर्भनिरोधक युक्तियाँ। ठीक है, दूसरा है S T D, S T D की फुल फॉर्म आती है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेज, यानी कि यौन संचारित रोग। उसके बाद आता है H I V, H I V की फुल फॉर्म लिखने को आती है, इसकी फुल फॉर्म है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। ये इंग्लिश में हुआ और हिंदी में बोलते हैं इसको मानव प्रतिरक्षा न्यूनता विषाणु। ठीक, एक होती है एड्स, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, यानी कि उपार्जित प्रतिरक्षा न्यूनता सिंड्रोम। ठीक है, तो ये हिंदी और इंग्लिश दोनों मैंने बता दिया, इनको आप अपनी फेयर कॉपी में नोट कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आज की इस वीडियो में हम वाला क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, एड्स के, एड्स रोग के कारक, संरचना तथा बचाव के उपायों का सचित्र वर्णन कीजिए। ठीक है, तो इसको हम देखेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए देखते हैं एड्स क्या है करके। यह रोग एच I we के कारण होता है। एच I we का पूरा नाम मानव प्रतिरक्षा न्यूनता विषाणु यानी कि ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस है। ठीक है, एक जो एच I V विषाणु होता है उसके कारण ये रोग होता है एड्स। यह विषाणु मानव शरीर में पहुंचकर प्रतिरक्षा तंत्र की प्रमुख कोशिकाओं लिम्फोसाइटस टी फोर तथा टी एच को नष्ट करता है। जो हमारे शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र होता है, यानी जो इम्यूनिटी सिस्टम होता है, उसमें जो मेन जो सेल्स होती हैं हमारी लिम्फोसाइटस टी फोर और टी एच, इनको जो है नष्ट करता है, जिससे जो शरीर होगा मानव का उसकी प्रतिरक्षा यानी कि इम्यूनिटी सिस्टम धीरे धीरे कम होने लगता है। इसके फलस्वरूप रोगी जो है संक्रामक रोगों से पीड़ित होकर मर जाता है। ठीक है, एड्स का पूरा नाम उपार्जित प्रतिरक्षा न्यूनता सिंड्रोम यानी कि एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है। ठीक, इस रोग का ज्ञान 1981 में व इस विषाणु की खोज 1983 में हुई, यानी कि जो ये रोग था एड्स का उसका पता उन्नीस सौ इक्यासी में लगा और ये किसके कारण होता है करके इसकी खोज करी थी, विषाणु की खोज, ये विषाणु के द्वारा ये एड्स रोग होता है, उसकी उन्नीस सौ तिरासी में जो है डिस्कवरी हुई थी। ठीक है, अब हम देखते हैं एच I we का संक्रमण कैसे होता करके। तो एच I we का संक्रमण संक्रमित व्यक्तियों के साथ संभोग, दूषित रक्त, मादक पदार्थों के द्वारा व्यक्तियों द्वारा साझा इंजेक्शन की सुई के प्रयोग से फैलता है। अब देखते हैं एच I we की संरचना क्या होती करके। यह लगभग 90 से 120 नैनोमीटर व्यास का गोलाकार विषाणु होता है। इसमें एक सूत्री आरएनए के दो समान टुकड़े होते हैं, ठीक है। यह चारों ओर से ग्लाइकोप्रोटीन्स के दोहरे आवरण से घिरा रहता है, यानी ग्लाइकोप्रोटीन्स जो हमारे होते हैं उनके एक झिल्ली जैसी या आवरण जैसा बना रहता है आरएनए के चारों तरफ, तो उससे घिरा रहता है। इसकी सतह पर अनेक खूंटी समान जो है गुंडियाँ होती हैं। संक्रमित व्यक्तियों में थकावट, ज्वर, खांसी, कमजोरी, अतिसार आदि प्रारंभिक लक्षण दिखाई देते हैं, क्योंकि जब इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है तो ये चीज़ें जो है जल्दी से उस व्यक्ति में दिखाई देने लगती हैं। बाद में त्वचा पर सफ़ेद चकत्ते दिखाई देने लगते हैं और अंत में संक्रमित व्यक्ति से प्रभावित जो अंत में जो है व्यक्ति जो होता है संक्रमित रोगों से प्रभावित होकर वो मर जाता है। अब एड्स से बचाव क्या है उसको देख लेते हैं हम। एड्स से बचाव के लिए निम्नलिखित उपाय हैं। पहला, रक्ताधान के समय सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि रक्त एचआईवी मुक्त हो, यानी कि जो हम रक्त ले रहे हैं या दे रहे हैं तो वो एचआईवी मुक्त होना चाहिए। दूसरा, इंजेक्शन की सुई का प्रयोग एक ही बार करना चाहिए, जिससे कि बार बार प्रयोग करने से जो खून में के द्वारा दूसरे व्यक्ति पर वो जो है एड्स या एचआईवी के विषाणु ना जा सकें। जीन प्रौद्योगिकी द्वारा रोग की रोकथाम के प्रयास किए जा रहे हैं, जो जीन प्रौद्योगिकी जिसके जिसके कारण जो है कई इसकी खोजें हो चुकी हैं, कई दवाइयाँ या वो बन चुकी हैं, लेकिन फिर भी इसका रोग का कोई स्पष्ट दवाई नहीं बन पाई, लेकिन इसकी रोकथाम के प्रयास किए जा रहे हैं। हर वर्ष जनसाधारण को जागृत करने के लिए पाँच दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है कि किस तरह से हम जो है बचाव के द्वारा इस रोग से दूर रह सकते हैं करके, ठीक है। इसके बाद हमारा एक क्वेश्चन और है इस चैप्टर का, उसको भी हम कर लेते हैं इसमें ही। ऋतुस्राव या रजोधर्म क्या वह क्यों होता है, यानी कि मेंस्ट्रुएशन जो है वह महिलाओं में क्यों होता है करके। तो इसके निम्नलिखित कारण है। पहला, जन्म के समय ही लड़की के अंडाशय में हजारों लाखों अविकसित अंडे होते हैं। यौनारंभ के समय मादा लिंग हार्मोन्स के स्रावित होने पर अंडाशय के कुछ अंड परिपक्व होने लगते हैं। यानी कि जब लड़की का जन्म होता है तो उसके अंडाशय में बहुत अविकसित अंडे होते हैं, लेकिन जब वो यौनारंभ यानी कि जब द्वितीयक लैंगिक लक्षण स्टार्ट होते हैं तो वहाँ पर जो है जो लिंग हार्मोन्स होते हैं, मादा लिंग हार्मोन्स, ठीक है, जो जिसको हम बोलते हैं एंड्रोजन्स, तो वह स्रावित होने के कारण जो अंडाशय के जो अंडे होते हैं वो परिपक्व होते हैं। अंडाशय से प्रत्येक माह अट्ठाईसवें दिन यानी कि एक परिपक्व अंड मुक्त होकर फैलोपियन नलिका में आ जाता है। इस प्रक्रिया को अंडोत्सर्ग कहते हैं। अंडोत्सर्ग, ठीक है, यानी कि जब यौनारंभ स्टार्ट होता है तो अंड परिपक्व हो जाते हैं, तो प्रत्येक महीने जो है एक अंड जो है फैलोपियन नलिका में आता है, तो इस प्रक्रिया को अंडोत्सर्ग कहा जाता है। अंडोत्सर्ग से पूर्व ही गर्भाशय की भीतरी सतह मोटी व स्पंजी हो जाती है, यानी कि जैसे ही उसमें अंड आता है फैलोपियन नलिका में तो उससे पहले ही जो है वो तैयारी हो जाती है गर्भाशय के अंदर। तो गर्भा की सतह जो होगी वो मोटी और स्पंजी हो जाएगी, उसके आने से पहले ही इसमें प्राथमिक रसांकुर विकसित हो जाते हैं और रक्त केशिकाओं का जाल जो है वो स्थापित हो जाता है। इसके फलस्वरूप गर्भाशय निषेचित अंड को ग्रहण करने के लिए तैयार हो जाता है। तो इसके फलस्वरूप जो गर्भाशय होगा, जो पहले से इसकी तैयारी करके रहता है, वह निषेचित जो अंड होगा, जो निषेचित किया हुआ अंड है तो उसको ग्रहण करने के लिए तैयार रहता है। <clears throat> अंड के निषेचित न होने की दशा में गर्भाशय में विकसित स्पंजी ऊतक का क्षय हो जाता है। यदि जो अंडाशय में उपस्थित जो अंड है, अगर वो निषेचन की जो प्रक्रिया होती है, नर और मादा युग्मक के संलयन की जो प्रक्रिया होती है, निषेचन, वो निषेचित, निषेचन की प्रक्रिया नहीं होगी तो क्या होगा? तो गर्भाशय में जो, गर्भाशय जो पहले से ही तैयार होता है, स्पंजी ऊतक बनाया रहता है जो अपने उसमें, उसका धीरे धीरे वो टूट करके बढ़ने लगता है। गर्भाशय की नष्ट कोशिकाएँ मृत अंड के साथ योनि से रक्तस्राव के साथ बाहर आ जाती हैं। तो जो अंड होगा वो भी जो है आ, वो भी जो है निषेचित नहीं होता तो वो भी मृत हो जाता है। उसके साथ साथ जो गर्भाशय में बना हुआ जो स्पंजी ऊतक होता है और जो रक्त केशिकाओं का जाल होता है वो भी सब टूट करके बिखर जाता है और योनि से जो है इस तरीके रक्तस्राव के साथ बाहर आता है। गर्भाशय ऊतक के क्षय होते समय रक्त केशिकाएँ भी क्षतिग्रस्त हो जाती हैं। जो रक्त केशिकाएँ बनी होती हैं गर्भाशय के अंदर वो भी क्षतिग्रस्त हो जाती हैं, जिसके कारण जो है रक्तस्राव होता है और इस प्रक्रिया को ऋतुस्राव या जो है रजोधर्म कहा जाता है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपने अच्छी तरह से नोट करना है अपनी कॉपी में और इसको लर्न भी करना है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो ये चैप्टर है ये जो है समाप्त हो गया है। इससे नेक्स्ट वीडियो में हमारा जो अगला चैप्टर है आनुवंशिकता और जैव विकास, उसको हम पढ़ेंगे। ठीक है।